नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। गोवा विधानसभा चुनाव में जोर शोर से लगे राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर के दफ्तरों में छापेमारी की गई है। उनके एक दफ्तर से गांजा बरामद होने की सूचना है। वहीं पालघर के एक इलाके में एम्बुलेंस नहीं मिलने से गर्भवती महिला को डोली के सहारे आठ किलोमीटर पैदल ले जाना पड़ा। तो भाजपा के बारह निलंबित विधायकों का निलंबन रद्द करने की सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ maharashtra विधान परिषद के सभापति रामराज नाइक निम्बालकर के नेतृत्व में पीठासीन अधिकारियों ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर एक ज्ञापन सौंपा है। इसी बीच उप मुख्यमंत्री अजित पवार और प्रदेश के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने एक साथ मुंबई के वर्ली विधानसभा क्षेत्र का दौरा कर विकास कार्यों का मुआयना किया। आदित्य खुद गाड़ी चलाकर उप मुख्यमंत्री को वर्ली में ले गए। भाजपा ने इसे राजनीतिक सफारी करार दिया है। उधर ठाणे के भिवंडी कोर्ट में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मानहानि को लेकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के खिलाफ जारी मुकदमे की सुनवाई बाईस फरवरी तक स्थगित कर दी गई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
गोवा विधानसभा चुनाव से पहले बड़ी खबर सामने आई है। यहाँ पर राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर के दफ्तरों में छापेमारी की गई है। इस दौरान एक दफ्तर से गांजा बरामद होने की सूचना भी है। सूत्रों की माने तो प्रशांत किशोर की कंपनी के एक वर्कर को हिरासत में लिया गया है। प्रशांत किशोर गोवा में तृणमूल कांग्रेस के लिए चुनावी जमीन तैयार कर रहे हैं। उन्होंने गोवा में आठ बंगले किराए पर ले रखे हैं और यहाँ उनकी टीमें काम कर रही है। गोवा पुलिस ने पोरवोरिम के कई बंगलों में छापेमारी की। इस रेड के दौरान ही कर्मचारी को गिरफ्तार भी किया गया है। गिरफ्तार किए गए अट्ठाईस वर्षीय वर्कर विकास नागल के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। नागल हरियाणा का रहने वाला है और चुनाव के लिए गोवा में रह रहा है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक जांच दो दिशाओं में चल रही है। एक तरफ ये पता किया जा रहा है कि ड्रग्स कहां से खरीदे गए थे और दूसरा क्या कोई अन्य सदस्य भी इसका सेवन कर रहा था। आपको बता दें कि पिछले कुछ समय से ममता बनर्जी और प्रशांत किशोर के बीच मतभेद बढ़ने को लेकर अटकलों का दौर जारी है। एक बंगाली दैनिक ने दोनों के बीच एसएमएस का आदान प्रदान होने की भी जानकारी दी है। अखबार के अनुसार प्रशांत किशोर ने ममता को टेक्स्ट मैसेज में लिखा है कि वे बंगाल, मेघालय और ओडिशा में टीएमसी के लिए काम नहीं करना चाहते हैं, जिसका जवाब सीएम ममता ने धन्यवाद कहते हुए दिया।
एक और पालघर जिले के पर्यटक स्थलों को सुधारने के लिए केंद्र व राज्य सरकार करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर यहाँ की चिकित्सा से जुड़ी सेवाएं भगवान भरोसे है। सड़क, अस्पताल, डॉक्टरों व सरकारी उपकरणों की कमी से ग्रामीणों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसा ही एक मामला जव्हार के पाथर्डी ग्राम पंचायत के एक गांव से सामने आया है। यहाँ रास्ता व एम्बुलेंस नहीं मिलने से एक गर्भवती महिला को डोली के सहारे आठ किलोमीटर पैदल ले जाना पड़ा। जानकारी के अनुसार जव्हार के पाथर्डी ग्राम पंचायत के भाटीचपाड़ा गांव की रहने वाली अंजलि नितिन तरे नौ माह की गर्भवती थी। रात के वक्त उसे पेट में दर्द होने लगा। उसे इस हालत में अस्पताल ले जाना एक बड़ी चुनौती थी। सड़क, रास्ता व आसपास कोई डॉक्टर नहीं होने के चलते गांव के लोगों ने अंधेरे में उसे डोली के सहारे आठ से दस किलोमीटर दूर ले जाकर सकूर ग्रामीण अस्पताल में भर्ती कराया। उसके बाद उसे जव्हार के कुटीर अस्पताल में भेजा गया। इससे पहले भी इसी तरह की घटनाएं सामने आ चुकी हैं। मोखाड़ा के सरकारी अस्पताल में एम्बुलेंस नहीं मिलने से एक पिता को अपने छह साल के बेटे के शव को बाइक से 35 किलोमीटर दूर ले जाना पड़ा था। इस तरह की घटनाएं सामने आने से जिला प्रशासन की खूब किरकिरी हो रही है। आज भी यहाँ कई गांव ऐसे हैं जहां सड़क, पानी, बिजली, चिकित्सा सेवाएं नहीं होने से ग्रामीणों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। उसके बाद भी जिला प्रशासन कुछ नहीं कर पाया है। भाजपा के बारह निलंबित विधायकों का निलंबन रद्द करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ maharashtra विधान परिषद के सभापति रामराजे नाइक निम्बालकर के नेतृत्व में पीठासीन अधिकारियों ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर एक ज्ञापन सौंपा है। इस ज्ञापन में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला विधानमंडल के अधिकारों पर दखल देना जैसा है। साथ ही राष्ट्रपति से भारत के संविधान के अनुच्छेद एक के जरिए अधिकारों का इस्तेमाल कर सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसले पर पुनर्विचार करने का निर्देश देने का आग्रह भी किया गया है। नाइक निम्बालकर के साथ विधानसभा के उपाध्यक्ष नरहरि झिरवाल और विधान परिषद की उपसभापति नीलम गोरहे मौजूद थी। पीठासीन अधिकारियों ने ज्ञापन में कहा कि सुप्रीम कोर्ट का 28 जनवरी 2022 के फैसले का हम आदर करते हैं, लेकिन ये फैसला संविधान के प्रावधानों, विशेष रूप से अनुच्छेद 190 और एक सौ चौरानवे के अलावा अनुच्छेद 212 के प्रावधानों से सुसंगत नहीं है। यह आदेश श्री केशवानंद भारती विरुद्ध केरल सरकार प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट द्वारा उल्लेखित संविधान के मूलभूत दायरे से सुसंगत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला विधानमंडल के अधिकारों को संकुचित करने वाला है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से केवल देश के विधानमंडलों बल्कि संसद के अधिकार क्षेत्र में बाधा पहुंची है। इसलिए इस फैसले पर परामर्श लेकर सुप्रीम कोर्ट को अपने निर्णय पर दोबारा विचार करने का निर्देश दे।
उप मुख्यमंत्री अजित पवार और प्रदेश के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने एक साथ मुंबई के वर्ली विधानसभा क्षेत्र का दौरा कर विकास कार्यों का मुआयना किया। आदित्य खुद गाड़ी चलाकर उप मुख्यमंत्री को वर्ली में ले गए। मुंबई मनपा चुनाव करीब है, इसलिए उप मुख्यमंत्री और आदित्य का साझा दौरा मुंबई मनपा के चुनाव में शिवसेना और राकांपा के गठबंधन का संकेत माना जा रहा है। पत्रकारों से बातचीत में उप मुख्यमंत्री ने कहा कि मुझे वर्ली में चल रहे विकास कार्यों को देखने की उत्सुकता थी, इसलिए हमने मीडिया को बताए बिना सुबह करीब सात बजे से तीन घंटे का दौरा किया। उप मुख्यमंत्री ने वर्ली में किए गए कामों के लिए आदित्य के प्रयासों की जमकर तारीफ भी की। भाजपा विधायक आशीष शेलार ने उप मुख्यमंत्री और आदित्य के एक साथ वर्ली में दौरे को राजनीतिक सफारी करार दिया है। शेलार ने कहा कि मुंबई मनपा में सत्ताधारी शिवसेना का विकास केवल वर्ली और बांद्रा के कलानगर में नजर आता है। सरकार की सभी निधि केवल वर्ली और कलानगर में इस्तेमाल होती है। शिवसेना को मुंबई के बाकी हिस्से नजर ही नहीं आते। पूरे मुंबई को अविकसित करके केवल दो इलाकों का विकास हो रहा है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि पार्टी की ओर से मुंबई मनपा में शिवसेना के 20 सालों के भ्रष्टाचार की सूची तैयार की जा रही है। ठाणे के भिवंडी कोर्ट में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मानहानि को लेकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के खिलाफ जारी मुकदमे की सुनवाई 22 फरवरी तक के लिए स्थगित कर दी गई है। अगली सुनवाई के दौरान मामले से जुड़े शिकायतकर्ता के बयान को रिकॉर्ड किया जाएगा। आरएसएस के कार्यकर्ता राजेश कुंटे ने कोर्ट में राहुल के खिलाफ मानहानि की शिकायत की है। इस पर सुनवाई के दौरान कुंटे के वकील प्रबोध जयवंत ने मजिस्ट्रेट जेवी पालीवाल के सामने कहा कि इस मामले को लेकर जारी एक आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है, इसलिए मानहानि के मामले की सुनवाई को तब तक के लिए स्थगित कर दिया जाए जब तक सुप्रीम कोर्ट में प्रलंबित आवेदन पर फैसला नहीं आ जाता। इसके मद्देनजर कोर्ट ने मामले की सुनवाई 22 फरवरी तक के लिए स्थगित कर दी। बता दें कि साल 2014 में भिवंडी में चुनावी रैली के दौरान भड़काऊ भाषण को लेकर सांसद राहुल गांधी के खिलाफ भिवंडी की कोर्ट में शिकायत की गई थी। अपने भाषण में राहुल ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या के पीछे कथित रूप से आरएसएस को जिम्मेदार बताया था। आरएसएस कार्यकर्ता राजेश कुंटे ने अपनी शिकायत में दावा किया है कि सांसद राहुल गांधी के इस बयान से आरएसएस की प्रतिष्ठा को ठेस पहुंची है और उसकी छवि मलिन हुई है।
उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले में समाजवादी पार्टी की नेता रुबीना खान ने कहा कि हिजाब पर हाथ डालने वालों के हाथ काट दिए जाएंगे। भारत विविधताओं का देश है, यहाँ माथे का तिलक हो या शरीर पर हिजाब या फिर पगड़ी, सभी का बराबर सम्मान है। वहीं यहाँ हो रहे विधानसभा चुनाव के चौथे चरण में भी फायर ब्रांड नेता और सांसद वरुण गांधी को स्टार प्रचारकों की सूची में स्थान नहीं मिला है।
तो राजस्थान उच्च न्यायालय ने दुष्कर्म के एक मामले में संत आसाराम बापू के दोष सिद्ध को चुनौती देने वाली एक अपील के बाद भारतीय पुलिस सेवा के एक अधिकारी को तलब किया है। इसी बीच दिल्ली निवासी युवती से ट्रेन में रेप का मामला सामने आया है। 21 वर्षीय युवती यशवंतपुर निजामुद्दीन संपर्क क्रांति एक्सप्रेस से सफर कर रही थी। उधर ये रेल यात्रियों को अब फिर से यात्रा के दौरान ट्रेन में पका हुआ भोजन उपलब्ध हो सकेगा। आईआरसीटीसी ट्रेनों में पके हुए भोजन सेवाओं को पुनः शुरू करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कर्नाटक में चल रहे हिजाब प्रकरण ने उत्तर प्रदेश में भी सियासत की आंच को भड़का दिया है। इस पूरे प्रकरण को और हवा देते हुए अलीगढ़ जिले में समाजवादी पार्टी के नेता रूबीना खान ने कहा कि हिजाब पर हाथ डालने वालों के हाथ काट दिए जाएंगे। भारत विविधताओं का देश है, यह माथे का तिलक हो या शरीर पर हिजाब या फिर पगड़ी, सभी का बराबर सम्मान है। हमारी बहन बेटियों के आत्मसम्मान पर हाथ डालेंगे, वह उन्हें झांसी की रानी और रजिया सुल्तान बनने में देर नहीं लगेंगी, वह उसका हाथ को काट डालेंगी। यह सब हमारी भारतीय संस्कृति और परंपराओं का अटूट हिस्सा है। इन पर राजनीति कर विवाद खड़ा करना नीचता की पराकाष्ठा होगी। रुबीना ने कहा कि महिलाओं को कमजोर समझने की कतई भूल न करो। इसमें सरकार चाहे किसी भी पार्टी की हो, ये घटिया सोच को दर्शाता है। यह देश को नुकसान पहुंचाने की साजिश के तहत किया जा रहा है। देश के संविधान के तहत प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म का पालन करने का अधिकार है, लेकिन अगर कोई सार्वजनिक व्यवस्था है और यह संविधान में लिखा है तो आस्था और धर्म के मामलों को अलग रखना होगा। दरअसल यूपी में चुनावी माहौल के कारण कर्नाटक में उपजा हिजाब प्रकरण उत्तर प्रदेश में भी तूल पकड़ता दिख रहा है। कर्नाटक के उडुपी जिले में सरकारी कॉलेज में हिजाब पर पाबंदी के खिलाफ अब अलीगढ़ में भी विरोध तेज हो गया है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पूरी ताकत के साथ चुनावी मैदान में उतरी हुई है। पार्टी के तमाम नेता एक बार फिर योगी आदित्यनाथ की सरकार बनाने में मेहनत करते दिख रहे हैं, लेकिन भाजपा की गांधी परिवार की अब तक चुनावी मैदान में एंट्री नहीं हो पाई थी। चौथे चरण के चुनाव को लेकर जारी स्टार प्रचारकों की सूची में मेनका गांधी को तो पार्टी ने स्टार प्रचारक बनाया है, लेकिन इस सूची में एक बार फिर फायर ब्रांड नेता और सांसद वरुण गांधी को एक बार फिर स्थान नहीं मिला है। चौथे चरण में पीलीभीत और पांचवें चरण में सुल्तानपुर में मतदान होना है। वरुण गांधी लगातार भाजपा की लाइन के खिलाफ बयान देते दिख रहे हैं। वरुण पीलीभीत से भाजपा सांसद है, पर वह भाजपा के लिए वोट नहीं मांग पाएंगे। सूत्रों का कहना है कि भाजपा के पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी को शामिल करने से पहले चर्चा की गई थी, लेकिन वरुण गांधी इन दिनों भाजपा के खिलाफ बयान दे रहे हैं। इस वजह से पार्टी ने उनसे दूरी बनाना ही उचित समझा। उनके ट्वीट और पत्र भी पार्टी और सरकार के खिलाफ ही आ रहे थे। इस वजह से भाजपा नेताओं को लगा कि कहीं वह मंच से ही कोई ऐसी बात न कह दे जिससे संकट की स्थिति हो जाए। वरुण यूपी की स्वास्थ्य व्यवस्था, भाजपा नेताओं की रैलियों पर भी सवाल उठा चुके हैं।
राजस्थान उच्च न्यायालय ने दुष्कर्म के एक मामले में संत आसाराम बापू की दोष सिद्ध को चुनौती देने वाली एक अपील के बाद भारतीय पुलिस सेवा के एक अधिकारी को तलब किया है। आसाराम ने अपनी याचिका में दावा किया है कि पीड़िता को पुलिस ने सिखाया पढ़ाया था और पुलिस के कहने पर ही वह बयान दे रही है। इसकी गहराई से जांच की जानी चाहिए। न्यायालय ने आईपीएस अधिकारी को अपने साक्ष्य दर्ज करने के लिए तलब किया है। निचली अदालत ने जोधपुर के एक आश्रम में एक नाबालिग लड़की के साथ 2013 में दुष्कर्म करने के आरोप में आसाराम को 2018 में आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। जयपुर के अतिरिक्त पुलिस आयुक्त अजय पाल लांबा को अब 7 मार्च को अदालत के गवाह के रूप में पेश होने के लिए कहा गया है। आसाराम के वकीलों की ओर से दायर की एक याचिका के मुताबिक हो सकता है कि आईपीएस अधिकारी द्वारा की गई वीडियो रिकॉर्डिंग ने किशोरी की गवाह को प्रभावित किया हो। आसाराम ने दलील दी है कि कथित अपराध स्थल आसाराम के निजी क्वार्टर कुटिया का पीड़िता का ग्राफिक विवरण आईपीएस अधिकारी द्वारा उस जगह की उस समय की वीडियो रिकॉर्डिंग से प्रभावित हो सकता है जब वह जोधपुर में कार्यरत थे, इसलिए इस मामले में गहरी छानबीन की आवश्यकता है।
दिल्ली निवासी युवती से चलती ट्रेन में रेप का मामला सामने आया है। 21 वर्षीय युवती यशवंतपुर निजामुद्दीन संपर्क क्रांति एक्सप्रेस से सफर कर रही थी। वो भुसावल से ट्रेन में सवार हुई थी। युवती ने भोपाल जीआरपी में अपनी शिकायत दर्ज करवाई है। उसने पुलिस को बताया है कि उसके साथ दरिंदगी शुक्रवार रात 9 से 10 बजे हरदा इटारसी के बीच हुई। दरअसल ये लड़की 9 फरवरी को दिल्ली से मुंबई पहुंची थी। वहां कुछ लोगों ने कहा कि मुंबई अच्छा नहीं है, यहाँ लड़कियों को बेच देते हैं। इसके बाद वह ट्रेन से वापस दिल्ली आ रही थी। ट्रेन में भीड़ थी, इसलिए वह फर्श पर ही कंबल बिछाकर सो गई। रात आठ बजे के करीब एक आदमी उसे उठाया और बोला, यहाँ क्यों सो रही हो? जनरल डिब्बे में सीट खाली है, जाकर सो जाओ। वह उसे जबरन बोगी की तरफ ले गया। कैंटीन वाले डिब्बे के पास ले जाकर बोला कि यहीं गेट के पास सो जाओ। थोड़ी देर बाद फिर वापस आया और लड़की को पेंट्री कार में ले गया। वहां उसने गलत काम किया, चिल्लाने पर धमकी दी कि ट्रेन से धक्का देकर मार डालूंगा। आरोपी पेंट्री कार का मैनेजर बताया जा रहा है। जीआरपी ने पेंट्री कार के कुछ कर्मचारियों को हिरासत में लिया है। युवती का भोपाल में मेडिकल कराया गया। मेडिकल टीम ने दुष्कर्म की पुष्टि की है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। रेल यात्रियों को अब फिर से यात्रा के दौरान ट्रेन में पका हुआ भोजन उपलब्ध हो सकेगा। आईआरसीटीसी ट्रेनों में पके हुए भोजन सेवाओं को पुनः शुरू करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। रेलवे बोर्ड से प्राप्त दिशा निर्देशों के अनुसार पके हुए भोजन की बहाली पूरी सावधानियों के साथ यात्रियों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए की गई है। इसी तरह की सेवाएं लगभग 428 ट्रेनों में पके हुए भोजन के रूप में बहाल की जा चुकी है। कोरोना में हो रही कमियों को देखते हुए 21 दिसंबर से ही करीब 30 फीसदी और 22 जनवरी तक 80 फीसदी पके हुए भोजन की सेवा की बहाली कर दी गई थी। बाकी 20 फीसदी फरवरी 14 तक बहाल कर दिया जाएगा। प्रीमियर ट्रेनों में पका हुआ भोजन पहले ही 21 दिसंबर को बहाल कर दिया गया था। गौरतलब है कि 23 मार्च 2020 को कोरोना वायरस महामारी के कारण सुरक्षा उपायों को देखते हुए खानपान सेवाओं को निलंबित कर दिया गया था।
देश में कोविड के दरों में संक्रमण दर में गिरावट के साथ आरटीई भोजन 5 अगस्त 2020 से ट्रेनों में भोजन सेवा शुरू की गई थी। ये सुविधा सभी यात्रियों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए सहजता से यात्रियों तक निरंतर पहुंचाया जा रहा है। इस महामारी को देखते हुए खान पान की सुविधाओं में उच्च मात्रा में स्वास्थ्यवर्धक सामग्रियों को शामिल किया गया है, जिससे यात्रियों को पौष्टिक आहार मिल सके और वह सुरक्षित भी महसूस करे।
रूस और यूक्रेन के बीच जारी तनाव को देखते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने साफ कह दिया है कि हम इस समय एक बिल्कुल अलग दुनिया में हैं, ऐसी जगह हम पहले कभी नहीं रहे। वहां चीन ने जमीन और पानी दोनों जगह उतरने और उड़ान भरने वाले विमान का सफल परीक्षण किया है। इस विमान में चार इंजन लगे हुए हैं। इसे कुनलोंग नाम दिया गया है। तो कोरोना को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने साफ शब्दों में कहा है कि महामारी अभी खत्म नहीं हुई है। कोविड 19 के कई और चिंताजनक वेरिएंट आ सकते हैं, इसलिए वैक्सीनेशन तेज करने की जरूरत है। उधर कोरोना वैक्सीनेशन नीति के खिलाफ राजधानी ओटावा में ट्रक चालकों के अड़ियल विरोध प्रदर्शन को देखते हुए जस्टिन ट्रूडो ने त्वरित सख्त कार्रवाई की बात कही है। इसी बीच यूरोपीय प्रकाशक परिषद ने गूगल के डिजिटल विज्ञापन व्यवसाय के खिलाफ अविश्वास जताते हुए यूरोपीय आयोग में शिकायत दर्ज कराई है। आरोप लगाया है कि प्रेस प्रकाशक गूगल की तकनीक की वजह से पूरी तरह से उनके कब्जे में है। दुनिया भर की इन पांच चुनिंदा खबरों को आइए अब विस्तार से जानते हैं।
रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। इस बीच अमेरिका, ब्रिटेन, जापान सहित कई देशों ने अपने नागरिकों को तुरंत यूक्रेन छोड़ने का आदेश जारी किया है। तनाव को देखते हुए अमेरिका ने पोलैंड में तीन हज़ार और अमेरिकी सैनिकों को तैनात करने का फैसला किया है। पोलैंड में पहले से ही अमेरिकी सेना का एक स्थायी बेस मौजूद है। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि राष्ट्रपति बाइडेन दूसरे ऑप्शंस के तौर पर इन सैनिकों को यूक्रेन से अमेरिकी नागरिकों को निकालने जैसे मिशन में शामिल करने के लिए तैनात कर रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि हम इस समय एक बिल्कुल अलग दुनिया में है, ऐसी जगह हम पहले कभी नहीं रहे हैं। ऐसे में अमेरिका संभावित युद्ध के पहले ही अपने नागरिकों को निकालने की पूरी कोशिश कर रहा है। जो बाइडेन ने एक दिन पहले ही ऐलान किया है कि अमेरिका नाटो की मदद के लिए तीन हज़ार अतिरिक्त सैनिकों को पोलैंड में तैनात करेगा। अमेरिकी विदेशी मंत्री ने भी डर जताया है कि इस महीने शीतकालीन ओलंपिक के अंत से पहले किसी भी समय रूस यूक्रेन पर आक्रमण कर सकता है। अमेरिका के एक निजी कंपनी के सैटेलाइट तस्वीरों के आधार पर दावा किया गया है कि रूस ने यूक्रेन के पास कई इलाकों में अपनी सैन्य तैनाती को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया है। जो बाइडन ने कहा कि जब अमेरिका और रूस एक दूसरे पर गोलीबारी शुरू कर देंगे तो यह एक विश्व युद्ध जैसा हो जाएगा। चीन ने जमीन और पानी दोनों जगह उतरने और उड़ान भरने वाले विमान का सफल परीक्षण किया है। इस विमान में चार इंजन लगे हुए हैं।
इसे कुनलोंग नाम दिया गया है। इस विमान को 26 दिसंबर 2021 से असेंबल किया जा रहा था और इस परीक्षण में सभी चार इंजनों की जांच की गई है। एक रिपोर्ट के अनुसार इस विमान ने 100 घंटे की उड़ान को पूरा कर लिया है। इससे भारी मात्रा में फ्लाइट टेस्ट डेटा मिले हैं, जिनका विश्लेषण किया जा रहा है। इससे विमान को और अधिक उन्नत बनाने में मदद मिलेगी। वैज्ञानिकों ने डेटा के आधार पर विमान में एरोडायनामिक्स और हाइड्रोडायनामिक्स में बदलाव भी किया गया है, पर अभी तक इस विमान को फाइनल ऑपरेशन क्लियरेंस नहीं मिला है। विमान की लंबाई 121 फीट और पंखों की चौड़ाई 127 फीट है। साइज के मामले में चीन का यह विमान बोइंग 737 एयरलाइनर के बराबर है। वर्तमान में जापान का शिनमायावा यूएस टू दुनिया का सबसे बड़ा एम्फीबियस विमान है। हालांकि सर्विस में शामिल होने के बाद यह रिकॉर्ड चीन के इस नए ए जी सिक्स हंड्रेड एम्फीबियस विमान के पास चला जाएगा। इस विमान को फाइटर फाइटिंग, मरीन रेस्क्यू सहित कई तरह के मैरीटाइम रोल के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यह विमान तिरपन दशमलव पाँच टन का अधिकतम भार उठा सकता है और एक बार में 4500 किलोमीटर की अधिकतम उड़ान भर सकता है। कोरोना को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने साफ शब्दों में कहा है कि महामारी अभी खत्म नहीं हुई है। कोविड नाइन्टीन के कई और चिंताजनक वेरिएंट आ सकते हैं। संगठन के मुख्य वैज्ञानिक सौम्या स्वामीनाथन ने भविष्य में आने वाले कोरोना वायरस के वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न को लेकर आगाह किया है। उन्होंने कहा कि हम देख चुके हैं कि वायरस अपने रूप बदलते रहा है, नए नए रूपों व स्वरूपों में सामने आता रहा है, इसलिए कोरोना के नए वेरिएंट की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। स्वामीनाथन इन दिनों महामारी का हाल जानने के लिए दक्षिण अफ्रीका के दौरे पर है। इससे पूर्व डब्ल्यू एच ओ की तकनीकी प्रमुख मारिया वैन कार्खो ने कहा था कि ओमिक्रॉन कोरोना का अंतिम स्वरूप नहीं है, कोरोना के नए स्वरूप आ सकते हैं। ओमिक्रॉन के बारे में हम बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन सब कुछ नहीं जानते हैं। वेरिएंट्स के बारे में भी कुछ भी कहना मुश्किल है, इसमें बदलाव की बहुत गुंजाइश है। चूँकि यह बहुत तेज़ी से फैलता है, इसलिए इसके नए रूप आने की संभावना भी कायम है। इसलिए हमें टीकाकरण तेज करना होगा। नवंबर 2021 में B point one point one five two nine Omicron variant सामने आया था। इसके बाद से B A point one, B A point one point one, B A point two और बी ए पॉइंट थ्री आ चुके हैं। ये सब ओमिक्रॉन के दायरे में है। B A point two variant B A point one की तुलना में ज़्यादा संक्रामक है। यह कोरोना के सत्तानवे फीसदी नए मामलों में पाया गया है। भारत में किसान आंदोलन को हवा देने वाले कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की सत्ता हिलती हुई दिख रही है। कोरोना वैक्सीनेशन नीति के खिलाफ राजधानी ओटावा में विरोध प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों किसानों ने प्रण किया है कि ट्रूडो के इस्तीफे तक डटे रहेंगे। इस बीच अपनी सत्ता को खतरे में देखते हुए ट्रूडो ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन से बात की है।
उन्होंने अमेरिकी राष्ट्रपति को भरोसा दिलाया है कि वे ट्रक ड्राइवरों के विरोध में कानून लागू करने के लिए त्वरित कार्रवाई करेंगे। व्हाइट हाउस ने बयान जारी करते हुए कहा कि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कानून को लागू करने के लिए त्वरित कार्रवाई का वादा किया है। इसके अलावा राष्ट्रपति बाइडेन ने उन्हें अमेरिका के लिए पुल पर आवाजाही को फिर से बहाल करने के लिए उठाए गए कदमों के लिए धन्यवाद किया। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन प्रशासन ने जस्टिन ट्रूडो की सरकार से उनके देश में कोविड 19 प्रतिबंधों के विरोध में की गई ट्रक नाकेबंदी को समाप्त करने के लिए अपनी संघीय शक्तियों का उपयोग करने का आग्रह किया। दोनों नेताओं ने माना कि इन ट्रक ड्राइवरों के उग्र प्रदर्शन और जगह जगह रास्ते को जाम करने की वजह से आम नागरिकों के जीवन पर बुरा असर पड़ रहा है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि अमेरिकी कंपनियों और श्रमिकों पर गंभीर प्रभाव पड़ रहे हैं, जिनमें उत्पादन में मंदी, काम के घंटे कम करना और संयंत्र बंद होना शामिल है। यूरोपीय प्रकाशक परिषद ने गूगल के डिजिटल विज्ञापन व्यवसाय के खिलाफ अविश्वास जताते हुए यूरोपीय आयोग में शिकायत दर्ज कराई। गूगल ने 2020 में ऑनलाइन विज्ञापनों से करीब एक अरब डॉलर की कमाई की, जो दुनिया की किसी भी अन्य कंपनी की तुलना में अधिक है। इसमें सर्च इंजन, यूट्यूब और जीमेल विज्ञापन गूगल की कुल बिक्री और मुनाफे का सबसे बड़ा हिस्सा है। 16 फीसदी राजस्व कंपनी को नेटवर्क व्यवसाय से मिला, जिसमें अन्य मीडिया कंपनियां अपनी वेबसाइट और ऐप्स पर विज्ञापन बेचने के लिए गूगल एडसेंस का इस्तेमाल करती है। यूरोपीय आयोग में अपनी शिकायत में यूरोपीय प्रकाशक परिषद ने आरोप लगाया है कि प्रेस प्रकाशक गूगल की तकनीक की वजह से पूरी तरह से उसके कब्जे में है। अब समय आ गया है कि यूरोपीय आयोग ऐसे फैसले करे जिससे गूगल को वास्तविक बदलाव करने होंगे, क्योंकि विज्ञापन तकनीक की मूल्य श्रृंखला में ऊपर से नीचे तक गूगल का कब्जा है। वहीं गूगल के प्रवक्ता ने कहा कि हर साल हम अपने विज्ञापन नेटवर्क में प्रकाशन भागीदारों को सीधे अरबों डॉलर का भुगतान करते हैं। गूगल का दावा है, वह उपयोगकर्ता की निजता की रक्षा के लिए थर्ड पार्टी कुकीज को रोकने पर काम कर रहा है। वहीं 250 अरब डॉलर के वैश्विक डिजिटल विज्ञापन क्षेत्र के अन्य खिलाड़ियों का कहना है कि थर्ड पार्टी कुकीज को बैन करने से उनकी क्षमता सीमित हो जाएगी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।